गुलाब यानी rose plant में इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल से गुलाब का प्लांट से फूलों के बारे में दो प्रॉब्लम एकदम चुटकी में सॉल्व हो जाएगा। सबसे पहला प्रॉब्लम है गुलाब का प्लांट में न्यू ब्रांच आ रहे हैं यानी न्यू ग्रोथ आ रहे हैं, पर टिप्स में कोई बर्ड्स नहीं बन पा रहे हैं। तो आपका गुलाब का प्लांट में भी ऐसे प्रॉब्लम आ रहे हैं तो इस फर्टिलाइजर से आप प्लांट को फूलों से भरा सकते हो। गुलाब का प्लांट में फूलों के बारे में सेकेंड प्रॉब्लम यही आते हैं कि बर्ड्स तो बनता है पर बर्ड्स ओपन नहीं हो पाता है यानी फूलों में कन्वर्ट नहीं हो पा रहे हैं। तो इस प्रॉब्लम के लिए भी इस फर्टिलाइज़र को आपको लगातार इस्तेमाल करना है। जैसे प्लांट से प्रॉब्लम चले जाएगा, प्लांट एकदम पत्ते से ज़्यादा फूल खिलाना स्टार्ट कर देगा। और इस फर्टिलाइज़र के बारे में बात करूँ तो एकदम से ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है, इसमें कोई केमिकल बेस्ड फर्टिलाइज़र नहीं है। पर आपका प्लांट में जैसे दो प्रॉब्लम के बारे में बात किया है तो आपका प्लांट में भी इस तरीके से प्रॉब्लम आ रहे हैं और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आपका प्लांट कलियों से भर गए हैं तभी भी प्लांट को फूलों से भराने के लिए इस ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र को आपको लगातार इस्तेमाल करना है, यानी हर हफ्ता आपको इस्तेमाल करना है। और इन बिटवीन यानी इस फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करने के साथ साथ और कोई फर्टिलाइज़र आपको इस्तेमाल नहीं करना है। जैसे आपका प्लांट में फूल खिल के ख़त्म हो जाएगा उस टाइम आप दोबारा प्लांट को फूलों से भराने के लिए यानी न्यू न्यू ग्रोथ के लिए दूसरा कोई फर्टिलाइज़र जो आपका प्लांट में देना चाहिए था उस टाइम आपको इस्तेमाल करना है। पर जब तक आपका प्लांट में कलियाँ से फूल खिल के झड़ ना जाए तब तक के लिए इस फर्टिलाइज़र को आपको लगातार इस्तेमाल करना है। तो चलिए पहले फर्टिलाइज़र का फर्स्ट पार्ट हम कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद इस फर्टिलाइज़र को थोड़ा सा रेस्ट देने के बाद हमको पूरा फर्टिलाइज़र रेडी कर लेना है। तो पहले देखिए आपको लेना है पानी, पानी के साथ आपको मिलाना है lakhri ka rakh। मैंने जब ये मिलाई ये है lakhri ka rakh। क्वांटिटी आपको बता दूंगी, पहले आप प्रोसेस को देख लीजिए। lakhri ka rakh मिलाने के साथ साथ आपको मिला देना है हल्दी का पाउडर। ये जो दो चीज़ हम पानी के साथ मिला दिया है, अच्छा तरीके से देखिए इस तरीके से आपको डाइल्यूट करना है, यानी पानी के साथ अच्छे से आपको घोल लेना है। उसके बाद ये जो फर्टिलाइज़र रेडी हो गए हैं इसको ऐसे ही छोड़ देना है, पाँच से दस मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देना है।
उसके बाद देखिए इसके साथ हमको क्या मिलाना है, आपको एक बार दिखा देती हूँ। पहले इसको कलर आपको दिखा देती हूँ। देखिए ये कौन सा ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है, डिटेल्स आपके साथ शेयर करूँगी, पर इसका कलर आप देखिए कितना डार्क कलर है। हमारा rose plant को फूलों से भराने के लिए इसी का ही ज़रूरत है। इसको लगातार आप इस्तेमाल करेंगे और कुछ भी इस्तेमाल करने का ज़रूरत नहीं है। तो देखिए बाकी जो रह गए मैंने इस fertilizer के साथ मिला दिया है और सिर्फ आपको कलर दिखाने के लिए अलग से इस पानी को मैंने अलग से रख दिया है। तो इस कलर आप देखिए कितना अच्छा बढ़िया fertilizer है। इसको इस्तेमाल से हमारा प्लांट अंदर से मजबूत बनेगा, साथ ही साथ इसको इस्तेमाल से हमारा गुलाब का प्लांट एकदम फूलों से भर जाएगा। गुलाब के साथ साथ आपका हिबिस्कस यानी गुड़हल मोगरा प्लांट में भी सेम प्रॉब्लम आ रहे हैं, तो इस fertilizer को भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आपको देगा। तो fertilizer को थोड़ा रेस्ट देती हूँ, उसके बाद हम fertilizer बनाएंगे, फाइनल fertilizer बनाएंगे। उससे पहले आपको दिखा देती हूँ कि rose यानी गुलाब का प्लांट में हमको कौन सा बेसिक काम कर लेना है। जैसे देखिए पानी का शावरिंग हम कर रहे हैं, फूलों में नहीं कर रहे हैं, सिर्फ लीव्स में कर रहे हैं, लीव्स के नीचे के तरफ कर रहे हैं। जैसे आपको मैंने बताई लास्ट वीडियो में कि हर टाइम आपको पानी का स्प्रे करते रहना है, तो मैं भी करते रहती हूँ। आप देखिए मेरा गुलाब का प्लांट कितना फ्रेश है। और ये जो फूल नहीं आते हैं, कलियाँ नहीं बन पाता है, न्यू ग्रोथ नहीं आते हैं, ये जो सारा प्रॉब्लम है, आप प्लांट को अच्छे से शावरिंग करा दीजिए। प्लांट में मॉइस्चर रहेगा तो, तो ये सारा प्रॉब्लम बहुत ही कम आएगा हमारा गुलाब यानी rose plant में। अब देखिए मेरे पास कमेंट आया था एक व्यूअर्स का, तो उन्होंने कह रहे कि उनका प्लांट में बड्स तो बन गए हैं पर बड्स फूलों में कन्वर्ट नहीं हो पा रहे हैं। जो सेकंड प्रॉब्लम आपके साथ डिस्कस किया था तो इनका प्लांट में भी सेम प्रॉब्लम आ रहे हैं। तो चलिए उनको रिप्लाई कर देती हूँ। साथ में ये जो कॉमन प्रॉब्लम आपका प्लांट में भी आ रहे होंगे तो आप भी अच्छे से सुनिए फ्रेंड्स। ये जो बड्स ओपन नहीं हो रहा है, ये जो प्रॉब्लम है, कुछ पॉइंट आपको ध्यान पे रखना है। आपका गुलाब का प्लांट सनलाइट पे होना चाहिए। अभी का जो वेदर है एकदम फुल सनलाइट पे आपको रखना है। प्लांट में कोई एकदम माल्चिंग आपको नहीं करना है। प्लांट का सॉइल में मॉइस्चर लेवल आपको मेंटेन करना है। यानी जब प्लांट में आपका कलियां बनना स्टार्ट हो गए हैं, गुलाब का सॉइल बिल्कुल ड्राई नहीं होना चाहिए।
उसके बाद आपको इंसेक्टिसाइड का भी अच्छे से ध्यान रखना है। हर टाइम दो तीन दिन के बाद बाद आपको अच्छा सा कोई इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करते रहना है रात के टाइम पे। बर्ड्स यानी कलियाँ आपको ओपन धीरे धीरे हो रहे हैं तो उसमें आपको नहीं करना है, पर जब बर्ड्स एकदम से ग्रीन है, हरा है, तब आप बर्ड्स में भी स्प्रे कर सकते हो। और एक चीज़ आपको स्प्रे करना है वो है पीजीआर यानी प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर। आपको नाम बताऊँ तो आप मिराकुलान ले सकते हो, आप सुपर सोनाटा भी ले सकते हो। तो इस तरीके से पीजीआर आपको स्प्रे कर लेना है। बर्ड्स में भी आप स्प्रे कर सकते हो जब बर्ड्स ओपन नहीं हुआ है फूलों में। और आज का फर्टिलाइज़र आपको इस्तेमाल करना है। आज का फर्टिलाइज़र में क्या है, भरपूर मात्रा में पोटेशियम है। आज का फर्टिलाइज़र में जो चीज़ मैंने ऐड किया है lakhri ka rakh, वो क्या करता है, प्लांट का सॉइल को आपको एसिडिक बना देगा और प्लांट का रूट्स में कुछ भी प्रॉब्लम आ रहे हैं, फंगस का भी प्रॉब्लम आ रहे हैं तो उसका जैसे ठीक करते हैं, साथ ही साथ में मिट्टी को एकदम रिचार्ज कर देते हैं और गुलाब का जो प्लांट है उसको भी अंदर से बूस्ट कर देते हैं। और इस टाइम इस फर्टिलाइज़र को आपको लगातार हर हफ्ता इस्तेमाल करना है क्योंकि इसमें है पोटेशियम। पोटेशियम का कमी के कारण में भी प्लांट में इस तरीके से प्रॉब्लम आना शुरू हो जाता है। और आपका प्लांट में बर्ड्स नहीं बांध पा रहे हैं, ब्रांच आके वहाँ पे रुक गए हैं उसका ग्रोथ, तो ब्रांच को हल्का हल्का सा आप ट्रिम कर दीजिए। उसके बाद आज का फर्टिलाइज़र आप इस्तेमाल करते रहिए, आपको बहुत ही जल्दी रिजल्ट मिलेगा। और जिनको ऐसे प्रॉब्लम हो रहा है कि बर्ड्स ओपन नहीं हो रहे हैं, एक बार इस फर्टिलाइज़र को इस्तेमाल करिए और एक से दो बार आपको पीजीआर का इस्तेमाल करके देखिए, एकदम से प्रॉब्लम चला जाएगा। और पीजीआर का इस्तेमाल आपका प्लांट में प्रॉब्लम है तो हर हफ्ता आपको कर लेना है। एक लीटर पानी में आपको ज़्यादा से ज़्यादा पाँच से छः ड्रॉप आपको लेना है, इससे ज़्यादा ड्रॉप आपको इस्तेमाल नहीं करना है। आप करके देखिए और रिज़ल्ट मेरे साथ ज़रूर शेयर करिए। अब चलिए फाइनल फर्टिलाइज़र रेडी कर लेते हैं। तो देखिए ये जो हमने रेडी कर लिया था lakhri ka rakh और हल्दी मिला के पानी के साथ अच्छे से डाइल्यूट करके, उसके बाद ये जो ब्लैक कलर का आप पानी देख रहे हो, ये कौन सा पानी है, ये है banana peel fertilizer. किस तरीके से आपको रेडी करना है, एक दिन पहले आपको करना क्या है, पानी में सिर्फ banana peel डाल के पाँच से छः मिनट तक आपको उबाल लेना है। उसके बाद मिनिमम बारह घंटा आपको ऐसे ही पानी के साथ banana peel को छोड़ के रखना है।
आपको वीडियो पे थोड़ा सा दिखा भी दूंगी। तो देखिए इस तरीके से जब banana peel fertilizer ready हो जाएगा, ये जो हमने मिक्सचर बना लिया था इसके साथ आपको मिला देना है। और देखिए ये जो आपको दिखा रही हूँ ये है हमारा फाइनल fertilizer. पर इसको भी आपको पाँच से दस मिनट तक रेस्ट के लिए छोड़ देना है, उसके बाद प्लांट में इस्तेमाल करना है। और देखिए मैंने हिबिस्कस प्लांट के लिए भी इस fertilizer को रेडी कर लिया है। अभी ये गर्म है तो आपको दिखा रही हूँ, जस्ट इस तरीके से हमको उबाल लेना है और छोड़ देना है। इसका कलर भी आप देख रहे हो। तो चलिए आपको दिखाती हूँ कि प्लांट में किस तरीके से हमको डालना है। और देखिए इसका जो नाप रहेगा प्लांट में डालने का, गमले का हिसाब से आपको डालना है। छोटे गमले में आपको ऐसे डालना है कि गमले का नीचे तक पहुंच जाए, हर रूट्स इसमें भीगना चाहिए। बड़े गमले में उसको अकॉर्डिंग आपको डालना है। तो इस तरीके से आपको डाल देना है। अब आते हैं कि क्वांटिटी के बारे में, कितना कितना पानी और fertilizer आपको लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे पास ज़्यादा प्लांट है तो मैंने 10 लीटर बकेट में इस टोटल fertilizer को रेडी किया है। एक प्लांट के लिए आपको बता देती हूँ, तो आपके पास जितना प्लांट है आप उसके अकॉर्डिंग बना सकते हो। एक प्लांट के लिए आपको करना क्या है, आपको लेना है 500 सौ एम एल पानी, उसमें आपको एक से दो banana peel इस तरीके से उबाल लेना है। उसके बाद ठंडा होने के बाद नेक्स्ट डे आपको और भी लेना है आधा लीटर पानी, उसमें आप इस banana peel fertilizer को मिला दीजिए। lakhri ka rakh आपको मिलाना है एक टीस्पून और हल्दी का पाउडर आपको मिलाना है एक टीस्पून। ये जो नाप आपको बता रही हूँ एक टीस्पून के करीब आपको लेना है, क्योंकि आपको हर हफ्ता इस fertilizer को देना है। ज़्यादा आप lakhri ka rakh लेंगे तो आपका जो प्लांट का सॉइल ज़्यादा से ज़्यादा एसिडिक बनेगा, जो गुलाब के लिए अच्छा नहीं होता है। तो हर हफ्ता आपको प्लांट में देते रहना है, तो एक टीस्पून ही आपको लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है। और fertilizer के साथ साथ जैसे आपको काम करके दिखाई मैंने, ब्रांच ख़राब हो गए उसको आपको कट कर देना है। प्लांट का लीव्स पीला पड़ रहे हैं, कोई इफेक्टेड लीव्स है उसको भी आपको कट करके हटा देना है। सूखे हुए फूल को भी आपको हटा देना है। और आपका प्लांट का मिट्टी गुड़ाई आप काफ़ी दिन नहीं किए हो तो वो भी आपको कर लेना है। मेरा प्लांट में देखिए कितना क्लीन है और मेरा प्लांट का मिट्टी देखिए हमेशा इस तरह गुड़ाई करके आपको दिखाई देता है। तो इस तरह काम आपको कर लेना है, साथ ही साथ आपको आज का fertilizer दे देना है। और एक बार आपको रिपीट कर रही हूँ फ्रेंड्स, आपका प्लांट को फूलों में भराने के लिए और कोई fertilizer आपको इस्तेमाल नहीं करना है। इस fertilizer जब आप इस्तेमाल कर रहे हो क्योंकि कभी ये कुछ कभी कुछ इस तरह डालने से प्लांट के अंदर और कुछ रिएक्शन होता है, क्योंकि हर फर्टिलाइज़र अलग-अलग होता है। कुछ फर्टिलाइज़र नाइट्रोजन बेस होता है, कुछ फर्टिलाइज़र फास्फोरस बेस होता है, कुछ फर्टिलाइज़र पोटेशियम बेस होता है। तो आपको ध्यान पे रखना है कि गुलाब का इस स्टेज पे हमेशा पोटेशियम बेस फर्टिलाइज़र ही हमको देना है। तरह तरह के फर्टिलाइज़र हम देंगे तो प्लांट भी कंफ्यूज हो, हो जाता है कि उसको करना क्या है, उसको फूल खिलाना है कि पत्ता निकालना है कि ब्रांच का ग्रोथ करना है। इसलिए प्लांट में जिस स्टेज पे जो चाहिए होता है उस फर्टिलाइज़र को ही हमको देना चाहिए। तो I hope आज का फर्टिलाइज़र आपका प्लांट में बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। आपका प्लांट से जो फूल रिलेटेड प्रॉब्लम आ रहे हैं एकदम से चले जाएगा। जैसे जैसे मैंने आपको बताई ऐसे ही आपको करना है फ्रेंड्स। और प्लांट में कोई ख़राब पत्ते देखे, देखिए इस पत्ते में देखिए छोटा छोटा दाग आपको दिख रहे हैं, इसमें थोड़ा थोड़ा इंसेक्ट का अटैक आना शुरू हो गए हैं। तो आपको बिल्कुल इसको कट करके हटा देना है। इन्फेक्टेड लीव्स एकदम प्लांट में नहीं रहने देना है, तो प्लांट भी एकदम फ्रेश रहेगा, देखने में भी अच्छा लगेगा। और देखिए मैं किस तरह हटा रही हूँ, एक कट करके आपको हटा देना है। हाथ से खींच खींच के आपको ज़रा सा भी ये काम नहीं करना है। और गुलाब में कांटा भी रहता है, आपको ध्यान से भी ये काम कर लेना है। देखिए हटाने के बाद प्लांट कितना फ्रेश रहेगा और कोई नया लिप्स में ये जो बीमारी है ये नहीं फैलेगा। देखिए न्यू ग्रोथ भी बहुत बढ़िया लग रहे हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आपको गुलाब का प्लांट में काम करते रहना है। आज का वीडियो आपको अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करा करिए और मेरे साथ जुड़ना चाहते हो तो मेरे चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। आपका गुलाब का प्लांट में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप मेरे साथ शेयर कर सकते हो, मैं ज़रूर इस तरह आपका कमेंट को भी रिप्लाई कर दूँगी। तो आपके लिए भी बहुत अच्छा रहेगा, हेल्पफुल रहेगा कि किस तरीके से आपको टेक केयर करना है। देखिए मेरा ब्लैक लेडी पूरा ओपन हो गए हैं और खुशबू से मेरा पूरा garden भर गए हैं। बहुत ही खूबसूरत फूल खिल रहे हैं, आपको दिखा दिया है, न्यू ग्रोथ भी दिखाई। देखिए न्यू ग्रोथ भी बहुत ही बढ़िया लग रहे हैं। और इसमें देखिए दो दो फूल खिला है, इस फूल को टच नहीं करना है, ये दस दिन हो गए हैं खिला हुआ है। जैसे हवा लगेगा मैं टच करूँ ये तो झड़ जाएगा। बाजू में जो खिला हुआ है फ्रेश फूल है, बहुत ही खूबसूरत है। देखिए फ्रेंड्स कितना सारा बर्ड्स बन रहे हैं। ये देखिए मिडनाइट ब्लू है, एक साथ एक काफ़ी कलियां निकालते हैं। हमेशा एक कलियां नहीं आते हैं, जब भी कलियां बनते हैं इसमें गुच्छे में बनता है। मिडनाइट ब्लू है, बहुत ही बढ़िया गुलाब है। इसमें भी बहुत ही बढ़िया खुशबू रहते हैं और देखने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। नीला कलर का है। और ये देखिए इन्फेक्टेड लीव्स, इसको भी आपको हटा देना है।
तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो यहाँ पे एंड करते हैं। मिलते हैं हमारा नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए thank you friends, thanks for watching, happy gardening.